सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा सात के सामाजिक विषय का भाग तीन, सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन का पाठ छः, संचार माध्यमों को समझना का पहला प्रकरण संचार माध्यम और तकनीक के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए करते हैं पाठ को शुरू। पाठ छः, संचार माध्यमों को समझना। तो देखो बच्चों कि संचार माध्यम किसे कहते हैं और कौन कौन से होते हैं। तो देखिए, आपको जो यहाँ ये चित्र दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि टीवी, रेडियो, अखबार, ये सभी साधन क्या हैं, संचार माध्यम कहलाते हैं। देखिए कि जैसे टेलीविज़न पर आपका पसंदीदा प्रोग्राम कौन सा है, रेडियो पर आपको क्या सुनना अच्छा लगता है, प्राय आप कौन से अखबार या पत्रिकाएँ पढ़ते हैं, क्या आप इंटरनेट पर सर्फिंग करते हैं, आपको उसमें सबसे उपयोगी क्या लगता है, क्या आप उस एक शब्द को जानते हैं जो प्राय सामूहिक रूप से रेडियो, टीवी, अखबार, इंटरनेट और संचार के अन्य साधनों के लिए प्रयोग में लाया जाता है, और यह शब्द है मीडिया। इस पाठ में आप मीडिया यानी संचार माध्यमों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। आप जानेंगे कि यह मीडिया कैसे काम करता है और मीडिया कैसे हमारे प्रतिदिन के जीवन को प्रभावित करता है। क्या आप किसी एक ऐसी चीज़ को याद कर सकते हैं जो आपने इसी सप्ताह संचार माध्यमों से सीखी हो? तो देखो बच्चों, जैसे आपने देखा होगा कि कई बच्चे हैं जो मोबाइल पर डांस सीखते हैं, महिलाएँ हैं वो अलग अलग प्रकार के खाना बनाते हैं, व्यंजन बनाते हैं मोबाइल से देखकर। तो इस तरह से हम बहुत सी चीज़ें हैं जो इन संचार माध्यमों से यानी कि मीडिया से सीखते हैं। स्थानीय मेले की दुकान से लेकर टीवी के कार्यक्रम तक जो भी कुछ आप देखते हैं, इन सबको संचार माध्यम यानी मीडिया कहा जा सकता है। मीडिया अंग्रेजी के मीडियम शब्द का बहुवचन है और इसका तात्पर्य उन विभिन्न तरीकों से है जिनके द्वारा हम समाज में विचारों का आदान प्रदान करते हैं, यानी कि विचारों का आदान प्रदान करना ही मीडिया कहलाता है। और मीडियम का अर्थ है माध्यम, क्योंकि मीडिया का संदर्भ संचार माध्यमों से है, इसीलिए हर चीज़ जैसे कि फ़ोन पर बात करने से लेकर टीवी पर शाम के समाचार सुनने तक को मीडिया कहा जा सकता है।
टीवी, रेडियो और अखबार ये संचार माध्यमों के ऐसे रूप हैं जिनकी पहुँच लाखों लोगों तक है, देश और विदेश के जनसमूह तक है। इसीलिए इन्हें जनसंचार माध्यम या मास मीडिया कहते हैं। तो देखो बच्चों कि मास का अर्थ होता है बहुत सारे लोग और मीडिया वही विचारों का आदान प्रदान करना, यानी कि बहुत सारे लोगों तक हमारे विचारों का आदान प्रदान करना, देश और विदेश के लोगों तक विचारों का आदान प्रदान करना ही मास मीडिया कहलाता है। तो देखो, यहाँ एक प्रश्न बनता है कि पृष्ठ सत्तर पर दिए गए कोलाज में से संचार माध्यमों के छः अलग अलग प्रकारों को छांटिए। जैसा कि हमने इस पाठ की शुरुआत में कुछ चित्र देखे थे, उनमें से टेलीविज़न, रेडियो, अखबार, सीडी प्लेयर, कंप्यूटर, पत्रिकाएँ और इंटरनेट, इस तरह से ये कई साधन हैं जो कि संचार माध्यम कहलाते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे संचार माध्यम और तकनीक की, कि इन संचार माध्यमों का तकनीक से क्या असर है, क्या संबंध है। तो देखिए कि अब हम 2021 में रह रहे हैं, तो इस समय में, आधुनिक समय में हमारे लिए संभवतः इन संचार माध्यमों के बिना अपने जीवन की कल्पना करना कठिन होगा। लेकिन केबल टीवी और इंटरनेट के विस्तृत उपयोग हाल ही में शुरू हुए हैं। यानी कि जो टीवी है वो अभी कुछ ऐसे कह सकते हैं कि बीस एक सालों से अच्छे से शुरू हुआ है, लेकिन जो इंटरनेट है ये तो अभी 2015 से ही विस्तृत तौर पर, व्यापक तौर पर उपयोग में शुरू हुआ है। और देखिए आगे कि इन्हें प्रचलन में आए अभी बीस वर्ष भी नहीं हुए हैं। तो जनसंचार माध्यमों के लिए प्रयोग में आने वाली प्रौद्योगिकी निरंतर बदलती रहती है। ये देखिए कि आपको यहाँ एक चित्र में दिखाई दे रहा है कि एक चित्रकार की नज़र में बाइबल के पहले पन्ने की छपाई करते हुए गुटेनबर्ग, जो कि ये यहाँ बाइबल का पन्ना है वो, और इसकी छपाई कर रहे हैं। तो अखबार, टेलीविज़न और रेडियो लाखों लोगों तक पहुँच सकते हैं, क्योंकि इनमें एक विशेष प्रकार की तकनीक का उपयोग किया जाता है। हम अखबारों और पत्रिकाओं की छपे हुए माध्यम के रूप में और टीवी और रेडियो की इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के रूप में भी चर्चा करते हैं।
आपके विचार में समाचार पत्रों को छपे हुए माध्यम क्यों कहा जाता है? तो आगे पढ़ने पर आपको पता चलेगा कि ये नाम संचार माध्यमों द्वारा प्रयोग में लाई जा रही तकनीक से संबंधित है। यानी कि जो अखबार है और पत्रिकाएँ हैं, उनमें जो भी न्यूज़ आती है या जो भी कोई भी चीज़ है वो छपी हुई होती है, प्रिंट होती है। इसीलिए अखबार और पत्रिकाओं को प्रिंट मीडिया कहते हैं और टीवी और रेडियो को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक माध्यम कहा जाता है। अब देखिए, नीचे कुछ आपको चित्र दिखाई देंगे तो उन चित्रों से आपको ये पता चलेगा कि पिछले सालों में संचार माध्यमों के इस्तेमाल में जो भी तकनीक उपयोग में लाई गई वो किस तरह से बदली है और आज भी बदलती जा रही है। तो देखो बच्चों कि जैसे कि आपके परिवार के अगर आप किन्हीं भी बड़े लोगों से पूछोगे, जब पहले टीवी नहीं होता था तब वे रेडियो पर क्या सुनते थे, और उनसे ये भी पूछना कि आपके क्षेत्र में पहले पहल टीवी कब आया था और केबल टीवी की शुरुआत है वो कब हुई थी। जब आप उनसे पूछोगे तो वो आपको ये बताएँगे कि जब उनके समय में टीवी नहीं था तब वे रेडियो का उपयोग करते थे और रेडियो पर गीतमाला, चौपाल और आकाशवाणी जैसे कई कार्यक्रम आते थे। और हमारे क्षेत्र में सबसे पहले टीवी, अगर मैं मेरे क्षेत्र की बात कर रही हूँ तो मेरे क्षेत्र में सबसे पहले जो टीवी है वो उन्नीस सौ पिचासी में आया था। हमारे घर में उन्नीस सौ पिचासी में टीवी आया था। और केबल टीवी की जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ पचानवे से हमारे भारत में हुई थी और एक अधिनियम भी बनाया गया था, केबल टीवी एक्ट। इसके बाद एक प्रश्न और है कि आपके पड़ोस में कितने लोग इंटरनेट का प्रयोग करते हैं? तो देखिए कि आज 2021 में लगभग प्रत्येक व्यक्ति कंप्यूटर पर या मोबाइल पर इंटरनेट का उपयोग कर रहे हैं। तो हम बात कर रहे थे कि इन तकनीक के बदलने की, कि ये संचार माध्यम हैं जो इनकी तकनीक में किस तरह से बदलाव आया है। तो तकनीक और मशीनों को बदलकर अत्याधुनिक बनाने से संचार माध्यमों को अधिक लोगों तक पहुँचने में मदद मिलती है। तो देखो कि जैसे बच्चों, मशीनें तो पहले भी थी, लेकिन अब इन मशीनों में और बदलाव किया गया और उन्हें और नए आधुनिक बनाया गया। जैसे कि अगर आपको, आपने पुराने टीवी देखे हों तो वो इस तरह से बड़े साइज़ के और पीछे से इस तरह से उनका भाग एक निकला होता था, ऐसे बड़े बड़े टीवी होते थे।
और अब हम आधुनिक अगर टीवी देखते हैं तो वो बिल्कुल पतले और फ्लैट होते हैं, जिन्हें हम एलसीडी कहते हैं और ये दीवार पर भी लगाए जा सकते हैं। तो इस तरह से जब इन मशीनों को आधुनिक बनाया गया तो इससे क्या हुआ कि इससे ध्वनि और चित्रों की गुणवत्ता में सुधार आता है, लेकिन तकनीक इससे अधिक और भी कुछ करती है। और वो क्या करती है कि ये तकनीक हमारे जीवन के बारे में, हमारे जो सोचने का ढंग है, उस ढंग में भी परिवर्तन लाती है। और कैसे? जैसे उदाहरण के लिए देखिए कि आज हमारे लिए टेलीविज़न के बिना जीवन की कल्पना करना कठिन है। टेलीविज़न के कारण हम अपने आप को विश्व समाज का एक सदस्य समझने लगे हैं और टेलीविज़न में प्रदर्शित चित्र सैटेलाइट और केबल के एक विस्तृत जाल के माध्यम से दूर दूर के क्षेत्रों तक पहुँच, पहुँचाए जाते हैं और इसके कारण हम संसार के अन्य भागों के समाचार और मनोरंजक कार्यक्रम देख पाते हैं। यानी हम घर पर बैठे इस पूरी दुनिया में क्या हो रहा है उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं, अपने मनोरंजन के कार्यक्रम भी देख सकते हैं। आप टीवी पर जो कार्टून देखते हैं वे अधिकांशतः जापान या संयुक्त राज्य अमेरिका के होते हैं। लेकिन बच्चों, अब हमारे भारत में बने हुए भारतीय कार्टून भी टीवी पर आ रहे हैं, और जैसे कि मोटू पतलू, और हर बच्चे को मोटू पतलू पसंद है। तो इसी तरह से अब हम चेन्नई या जम्मू में बैठकर अमेरिका में फ्लोरिडा के समुद्री तूफ़ान की छवियों को देख सकते हैं। टेलीविज़न ने दुनिया को बहुत पास ला दिया है। और ये देखिए कि आपको इस तरह से यहाँ पर एक चित्र दिखाई दे रहा है कि जो 1940 के दशक में इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर के आ जाने से पत्रकारिता की दुनिया में एक बड़ा बदलाव आया था। तो देखो बच्चों कि यहाँ एक प्रश्न है जो अभी हम पढ़ रहे थे कि ऐसी तीन चीज़ों की सूची बनाइए जो संसार के किन्हीं अन्य भागों से संबंधित हैं और जिनके बारे में आपने टेलीविज़न देखकर जाना है। तो देखिए बच्चों, जापान और इंडोनेशिया में सुनामी का आना, नेपाल में भूकंप का आना और उत्तरी कोरिया का परमाणु परीक्षण करना, ये सारी चीज़ें हमें टीवी देखकर ही पता लगी। और हम ये भी कह सकते हैं कि अभी वर्तमान में जो कोरोना महामारी फैली है वो भी हमें टीवी देखकर ही पता लगा कि कोरोना महामारी नामक एक बीमारी है और उसने पूरे विश्व को अपने चपेट में ले रखा है। तो इसी तरह से हम बात कर रहे थे कि तकनीक के बदलने की, कैसे उनमें परिवर्तन आया है। तो ये देखिए कि आपको यहाँ एक और चित्र दिखाई दे रहा है और कैसे इस चित्र में जो कि एक यंत्र है जिसका नाम है टेलीवाइज़र, यानी कि ये टेलीविज़न का प्रारंभिक रूप था। सबसे पहले ऐसा टीवी बना था। ये देखिए कितना बड़ा आपको दिखाई दे रहा है।
और इसका आविष्कार किया था जॉन एल ब्रेड ने, जो कि अपने इस आविष्कार के सामने बैठे हैं और इस यंत्र के द्वारा उन्होंने रॉयल इंस्टीट्यूट के समक्ष अपने आविष्कार का प्रदर्शन किया था। और अब देखिए कि वर्तमान में टीवी कैसे आ रहे हैं। तो इस तरह से उनमें जो परिवर्तन आए हैं, उन्हें और आधुनिक बनाया गया है नई नई तकनीकों का उपयोग किया गया है। तो इससे क्या हुआ कि इसमें ध्वनि और चित्रों की क्वालिटी में सुधार आता है। अब हम बात करेंगे संचार माध्यम और धन की, कि संचार, जनसंचार द्वारा उपयोग में लाई जाने वाली विभिन्न तकनीकें अत्यंत खर्चीली होती हैं। अगर हम एक टीवी स्टूडियो के बारे में बात करते हैं कि जहाँ पर समाचार वाचक बैठता है, समाचार वाचक यानी न्यूज़ रीडर, जो कि हमें न्यूज़ पढ़कर सुनाता है, समाचार सुनाता है। तो उस कमरे में वहाँ लाइटें, कैमरा, ध्वनि रिकॉर्ड करने के लिए यंत्र और संप्रेषण के लिए सैटेलाइट आदि होते हैं और इन सभी का मूल्य क्या है, बहुत अधिक होता है। तो समाचार के स्टूडियो में केवल समाचार वाचक को ही वेतन नहीं दिया जाता, बल्कि और बहुत सारे लोग हैं जो कि इस प्रसारण में सहायक होते हैं। और इसमें कौन-कौन लोग होते हैं? इसमें वे लोग सम्मिलित होते हैं जो जैसे कि कैमरा पकड़ते हैं या फिर प्रकाश की यानी कि लाइट की व्यवस्था करते हैं। जैसा कि हमने अभी पढ़ा कि जनसंचार माध्यम निरंतर बदलते रहते हैं और इसीलिए नई नवीनतम तकनीक जुटाने पर बहुत धन व्यय होता है और इन खर्चों के कारण जनसंचार माध्यमों को अपना काम करने के लिए बहुत धन की आवश्यकता होती है और परिणामतः अधिकांश टीवी चैनल या समाचार पत्र किसी बड़े व्यापारिक प्रतिष्ठान का भाग होते हैं। यानी कि कोई बड़ी, कोई भी बड़ी कंपनी है, उन, उनके द्वारा ही टीवी चैनल या समाचार पत्र हैं वो चलाए जाते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि जनसंचार माध्यम और लगातार धन कमाने के लिए इन विभिन्न तरीकों के बारे में सोचते रहते हैं कि हम कैसे धन, ज़्यादा से ज़्यादा धन कमाएं। तो एक तरीका जिसके द्वारा जनसंचार माध्यम धन को अर्जित करते हैं और वो है विज्ञापन का, कि विभिन्न वस्तुओं के विज्ञापन के द्वारा वो धन इकट्ठा करते हैं, जैसे कि कारें, चॉकलेट, कपड़े, मोबाइल आदि। आपने ध्यान दिया होगा कि अपने प्रिय टेलीविज़न कार्यक्रम को देखते हुए आपको ऐसे अनेक विज्ञापन देखने पड़ते हैं। टेलीविज़न पर क्रिकेट का मैच देखते हुए भी हर ओवर के बाद बार-बार वही विज्ञापन दिखाए जाते हैं और इस तरह से प्राय बार-बार आप उन्हीं छवियों को देखते हैं। तो देखो बच्चों, यहाँ एक प्रश्न है कि अपने प्रिय टीवी कार्यक्रम के दौरान विज्ञापित होने वाली तीन चीज़ों की सूची बनाइए।
तो देखिए, जैसे कि टीवी में आपने देखा होगा विज्ञापन में कई प्रकार के खाद्य पदार्थ दिखाए जाते हैं, जैसे कोल्ड ड्रिंक है, बिस्कुट है, बहुत सी चीज़ें हैं खाने की। और इसी तरह से हेयर ऑयल है, यानी बालों में लगाने वाला तेल है, सर्फ है, साबुन है, शैम्पू है, कपड़े हैं, हर तरह की मतलब तीन चीज़ें क्या हमें इस तरह से अगर कोई हमें ये बोले कि तीस चीज़ें बताओ तो हम तीस चीज़ें भी बता सकते हैं। इसके बाद एक प्रश्न और बनता है कि एक समाचार पत्र लीजिए और उसमें दिए गए विज्ञापनों की संख्या गिनिए। कुछ लोग कहते हैं कि समाचार पत्रों में बहुत अधिक विज्ञापन होते हैं, तो क्या आप सोचते हैं कि यह बात सही है? यदि हाँ तो क्यों? तो देखिए कि मेरा मानना है कि ये बात सही है, समाचार पत्रों में बहुत विज्ञापन होते हैं, क्योंकि जैसे अभी हमने पढ़ा संचार माध्यमों के संचालन के लिए अधिक धन की आवश्यकता होती है और ये संचार माध्यम है मीडिया संचालन के खर्च को वहन करने के लिए अधिकाधिक विज्ञापन देते हैं और इन्हीं विज्ञापनों से प्रभावित होकर इनके उत्पादों की बिक्री है वो बढ़ती है, जिससे व्यापारिक प्रतिष्ठान हैं, ये कंपनियां हैं, अधिक से अधिक धन कमाते हैं। और इस तरह से ये कंपनियां इन संचार माध्यमों के द्वारा दर्शकों और पाठकों को हाँ, मानसिक और आर्थिक रूप से हम ये कह सकते हैं कि उन्हें अपनी तरफ लुभाती हैं, उन्हें उनका उन्हें शोषित करती हैं। तो इसके बाद देखिए कि हम देख रहे थे कि जैसे विज्ञापन में बार बार वही विज्ञापन दिखाए जाते हैं और हम बार बार उन्हीं छवियों को, उन्हीं चित्रों को देखते हैं, जैसा कि आप आगे के अध्याय में पढ़ेंगे। तो इन विज्ञापनों के बारे में हम आगे के अध्याय में पढ़ेंगे। तो विज्ञापनों की जो बार बार आवृत्ति है वो इस, इसी आशा से की जाती है कि आप बाहर जाकर और इन विज्ञापन में जो वस्तु दिखाई जाती है उसे खरीदेंगे। तो ये देखिए बच्चों कि आपको यहाँ ये एक चित्र दिखाई दे रहा है जो कि एक टीवी चैनल में दस सेकंड के विज्ञापन देने का जो मूल्य है उसका वो एक हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक हो सकता है। और ये आपको यहाँ पर ये एक टीवी चैनल का जो रूम है वो दिखाई दे रहा है कि देखो कितनी यहाँ पर लाइट है, साउंड है, कितने लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं। तो इस तरह से हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे जो ज़्यादातर टीवी चैनल हैं या समाचार पत्र हैं वो किसी न किसी बड़ी एक व्यापारिक प्रतिष्ठान का ही एक भाग होता है। यानी कि कुछ रेडियो, टीवी, समाचार पत्र के मालिक ये खुद कंपनियाँ होती हैं। फिर ये क्या करती हैं कि ये अपनी कंपनी के, अपने ही कारखाने के, अपने ही उत्पादों का विज्ञापन देते हैं इन संचार माध्यमों के द्वारा, जैसे कि टीवी है, रेडियो है, अखबार, इनके द्वारा।
और इन विज्ञापनों से क्या है कि उनके उत्पादों को बढ़ावा मिलता है। क्योंकि इन सबको क्या है कि जैसे हम लोग हैं, यानी जो जनता है, वो पाठक, दर्शक और श्रोता, वो उन्हें देखते हैं और देख करके इन उत्पादों को ख़रीदते हैं और जब ख़रीदते हैं तो वो पैसा क्या है वापस उन्हीं व्यापारिक प्रतिष्ठानों को, फैक्ट्रियों को जाता है और इससे उन्हें जो है काफ़ी धन मिलता है और उनकी जो आय है, उनकी कमाई है, उसमें वृद्धि होती है। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।